DAY 5 की शुरुआत हुई बहुत ही उथल पुथल के साथ। सारा दिन मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद मिसमैनेज हो जाएगा, लेकिन फिर भी मैंने अपनी डाइट बहुत अच्छे से कंप्लीट कर ली। एक्चुअली मेरे जिस ट्रेनर ने जिम खोलना होता है, कीज़ उसी के पास होती हैं और उसने अचानक से छुट्टी ले ली, जिसकी वजह से मुझे दोबारा से जिम कीज़ के लिए वेट करना पड़ा, दूसरे ट्रेनर को बुलाया, जिसकी वजह से जिम खुलने में लेट हो गया। लेकिन उसके बाद बायोमेट्रिक मशीन में कोई प्रॉब्लम आ गई तो मुझे दूसरा डोर खोलने के लिए जिम जाना पड़ा, जिसकी वजह से मैं खुद साढ़े छः बजे वापस आई और मैंने अपने दिन की शुरुआत साढ़े छः बजे की। सो फिर फटाफट से सब्जी बनाई, ब्रेकफास्ट बनाया। आप देख सकते हैं आलू बीन्स की सब्जी बन रही है, साथ में ब्लैक कॉफ़ी पी रही हूँ, सैलेड काट रही हूँ और मैंने पनीर काट के रखा हुआ है सब्जी में डालने के लिए। तो लंच में हम सब्जी खाएंगे आलू बीन्स और पनीर की। ब्रेकफास्ट में हम खाने वाले हैं ओट्स पोरेज, जो कि बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। ये रेसिपी कैसे बनानी है आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। मेरे बहुत सारे क्लाइंट्स की, मेरी बेटी की फेवरेट रेसिपी है। फटाफट से सैलेड मैंने काट लिया क्योंकि आज शायद मैं दोपहर को लेट हो जाऊंगी, मेरा हेयर ट्रीटमेंट है। अभी मैं यहाँ पर जो मैंने रात को बर्तन धो के रखे थे वो सारे के सारे बर्तन यहाँ पे सेट कर रही हूँ। और अभी जो सब्जी बनाई है, ओट्स पोरेज बनाया है, सैलेड काटा है, ये जो इतने सारे बर्तन का मैंने और खिलारा डाल के रखा हुआ है, ये मुझे सारा क्लीन करना है। बर्तन सारे अच्छे से वॉश करने के बाद मुझे किचन क्लीन करनी है अभी, फिर रेडी होना है, बेटी को ब्रेकफास्ट देना है, बेला कुकी के लिए भी एग्स बॉईल करने हैं, तो काम बहुत सारा है। और मुझे लग नहीं रहा कि आज मैं अपना वर्कआउट मॉर्निंग में कंप्लीट कर पाऊंगी, शायद मुझे शाम को ही करना पड़ेगा क्योंकि मैं जिम के लिए लेट होने वाली हूँ। तो अभी यहाँ पे मैं किचन साफ़ कर रही हूँ और मुझे जो वर्कआउट करते टाइम जो एनर्जी दिन के टाइम फील होती है, मॉर्निंग में फील होती है, वो मुझे शाम को नहीं फील होती है। सो आज मैं करूँगी शाम को, लेकिन मन मार के करूँगी, बट कोशिश करूँगी अगर सुबह हो जाए। एक्चुअल में मेरा साढ़े नौ बजे बैच होता है, तो अगर मैंने वर्कआउट सुबह स्टार्ट किया तो मैं अपना बैच कंप्लीट नहीं कर पाऊँगी। तो ये मेरी सब्जी रेडी हो गई है और मेरा ब्रेकफास्ट बन के रेडी हो गया है। नोना ओट्स पोरेज को ठंडा खाना पसंद करती है, मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था, अब मैं इसको ये दे रही हूँ ताकि ये खा ले और मैं आराम से जिम जा सकूँ। यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं निश ब्रांड के बारे में कि कैसे इस ब्रांड को हम और आगे लेके जा सकते हैं, कैसे हमारे और वेस्टर्न वियर्स और ट्रेडिशनल कपड़े आप लोगों के बीच में ला सकते हैं। सो अभी मैं जिम पहुँच गई हूँ। सबसे पहले मैंने किया है अपना ब्रेकफास्ट, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज मैं वर्कआउट नहीं कर रही हूँ तो मैंने प्री वर्कआउट मील नहीं लिया है। अगर आप वर्कआउट करेंगे तो आप प्री वर्कआउट मील में थोड़ा सा पपाया खा सकते हैं या कुछ बादाम खा सकते हैं, और किसी भी फैट कटर ड्रिंक के साथ ब्लैक कॉफ़ी लेना चाहें तो आप ब्लैक कॉफ़ी भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ओट्स खाते खाते अपने क्लाइंट्स के कुछ मैसेजेस चेक किए, साथ ही सामने कैमरा पे मैंने सब कुछ चेक किया कि ऊपर वाले होल में जो है वो वर्कआउट किस तरीके से करवाया जा रहा है, और धीरे धीरे अपना ओट्स पोरेज एंजॉय करते हुए टाइम यूं ही स्पेंड किया एक घंटा, क्योंकि एक घंटे में मेरा वर्कआउट कंप्लीट नहीं हो सकता था। आज भी मेरा लेग वर्कआउट है, फ्राइडे, सैटरडे, मंडे।
अब से मैं वीक में तीन बार लेग वर्कआउट करने वाली हूँ, क्योंकि मुझे रिजल्ट्स चाहिए बढ़िया और जल्दी। सो वीक में तीन बार लेग वर्कआउट करना बनता है। अभी ब्रेकफास्ट करने के बाद, थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद मैं गई ऊपर, जहाँ पर मेरा बैच था। तो मैंने साढ़े नौ से साढ़े दस बजे का अपना जो बैच है वो लिया। बैच लेते टाइम मैं ये ध्यान रखती हूँ कि मेरे सारे क्लाइंट्स बहुत मोटिवेट रहें। यहाँ पर मैंने एक मोटिवेटिंग वीडियो भी शूट किया है जो मैं आप लोगों के साथ इंस्टाग्राम पे शेयर करूँगी। बैच ख़त्म करने के बाद, अपने जिम का काम निपटाने के बाद तकरीबन 12 से साढ़े बारह बजे मैं गई सलून पे, जहाँ पर मैंने थोड़ा सा अपना हेयर ट्रीटमेंट लिया, क्योंकि सात तारीख को मेरी कज़न की बेटी की शादी है और उसके लिए मुझे थोड़ा सा हेयर ट्रीटमेंट चाहिए था। और यहाँ पर मैं अपना मिड मॉर्निंग मील खा रही हूँ, पनीर आप देख सकते हैं मेरे हाथ में पनीर है। अभी मैं गाड़ी में घर आ रही हूँ, आपके लिए मैंने यहाँ पे शूट किया था वीडियो कुछ, लेकिन वो मैंने डाला नहीं है क्योंकि आ, मेरी बेटी की जो है आज तबीयत ख़राब है, उसको चक्कर आ गया था तो उसको डॉक्टर के पास लेकर जाना पड़ा और फिर वो थोड़ी सी बीमार और लेज़ी फील कर रही थी तो उसको पैम्पर करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। घर पहुँचते पहुँचते मुझे बज गए तीन और इस वक्त मैं इतनी ज़्यादा टायर्ड हो चुकी थी कि मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद अब मुझसे लंच नहीं होगा। हालांकि मैं लंच रेडी करके गई थी बट मेरे अंदर हिम्मत नहीं थी, तो मैं बस नहा के और थोड़ा सा मैंने रेस्ट किया। रेस्ट करने के बाद मैंने सोचा फिर मैं अपना जो लंच है वो खाऊंगी और शायद मैं मुझे पीरियड्स आने वाले हैं, मुझे बहुत ब्लोटेड सा फील हो रहा है, तो मैंने यहाँ पे एक चपाती खाई। रात को जो मैंने दाल बनाई थी वो पड़ी थी, थोड़ी सी सब्जी ली और सैलेड ली और ये साढ़े चार बजे मैं अपना लंच कर रही हूँ। लंच करने के बाद फटाफट से जो मैंने कपड़े धोए थे, मैंने सोचा सारे के सारे कपड़े फोल्ड कर देती हूँ और जो थोड़े बहुत बर्तन हैं मेरे लंच के, और मैं अभी ग्रीन टी अपने लिए मैंने बन्नी रखी हुई है, लंच मैंने कर लिया है तो मैं ग्रीन टी भी पीने वाली हूँ। और बेला और कुकी को मैंने अभी खाना डाला है तो थोड़ा सा बर्तन मेरे को क्लीन करना था तो मैंने सोचा कि वो बर्तन भी क्लीन कर लूँ ताकि सारा काम निपट जाए। अब बात करते हैं आपकी क्वेरीज़ की। यहाँ पर बहुत सारे लोग ये मैसेज कर रहे थे कि आपकी इतनी बड़ी बेटी है, आप अकेले ही काम क्यों करते हो, वो क्यों नहीं काम कराती। तो मैं आपको ये बता दूं कि जिस दिन भी मैं जिम के लिए लेट होती हूँ या जब भी कभी मेरी तबीयत ख़राब होती है या मेरा मन नहीं होता घर का काम करने का या मैं लेट हो रही होती हूँ, तो मेरी बेटी ही मेरा सारा काम करती है और इवन कभी-कभी तो वो मुझे खाना बनाकर भी खिला देती है। ये डिपेंड करता है, मुझे अपने घर का काम करना बहुत अच्छा लगता है और मेड ना लगाने की वजह से मुझे ये होता है कि चलो ज़्यादा अच्छे से क्लीनिंग हो जाती है हर चीज़ की, क्योंकि अगर मेड लगाते हैं हम तो थोड़ी देर में ऐसा लगता है सफाई करने के बाद कि घर में वैसे ही मिट्टी और गंदगी है, लेकिन मैं पोछा लगाती हूँ तो मुझे तसल्ली रहती है कि मेरा घर क्लीन रहता है। अभी मैंने यहाँ पे थोड़ी देर बैठ के अपनी सिप सिप करके ग्रीन टी इंजॉय की। मैं कुछ खा नहीं रही हूँ क्योंकि मैंने लंच लेट किया है, तो ग्रीन टी में बस मैंने लेमन ऐड किया है ताकि थोड़ा सा जो मुझे ब्लोटेड सा फील हो रहा है और मुझे एसिडिटी टाइप फील हो रहा है, शायद मुझे पीरियड्स ही आने वाले हैं, ऐसे सिम्टम्स तभी आते हैं। और मेरा सर में भी बहुत ज़्यादा दर्द है आज। और यहाँ पे थोड़ी देर मैं कुकी के साथ खेली और अपनी ग्रीन टी इंजॉय की। अब बात करते हैं डिनर की। डिनर में लेने वाली हूँ बहुत ही सिंपल सा।
लेकिन उससे पहले मुझे कंप्लीट करना था अपना वर्कआउट और आज तीसरा दिन था लेग डे का रेगुलर तो अच्छे वेट के साथ मैंने कंप्लीट किया। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरी डाइट मुझे इतनी पावर दे रही है कि मैं अपने वर्कआउट को बहुत अच्छे से कंप्लीट कर पा रही हूँ। सो I am very happy कि मेरे अंदर वही स्ट्रेंथ वापस आ रही है। और वर्कआउट लगाने के बाद बात करते हैं हमारे डिनर की, यानी कि हमारे लास्ट मील की। तो मैं साढ़े दस बजे घर पे पहुंची और मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था कि मैं घर पे कुछ बनाऊं, इसलिए मैंने आ, जो है यहाँ पे रोस्टेड चिकन लिया है, साथ में मैंने लिया है सैलड और थोड़ी सी चटनी है। और ये देखिए साढ़े दस बजे मैं अपना डिनर कर रही हूँ। सो ये था मेरा DAY 5। I hope आप सबको अच्छे से समझ आया होगा। अगर आप चिकन नहीं खाते हैं तो यहाँ पर आपको लेना है पालक पनीर का सूप या फिर स्वीट कॉर्न की चाट। आप दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं, दोनों ही रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। सो, कल मिलते हैं डे 6 के DIET PLAN की वीडियो में। All the best.